ए मा तेरी सूरत से अलग भगवान की सूरत क्या होगी भगवान हर जगा नहीं पहुंच सकते इसलिए सैद उन्होंने मा को बना है बच्चे के हर कश्ट जेलने के लिए बच्चा अगर मौत के गोध में जा रहा तो वहां से वापस लाने की तागत की मा की ममता में ही होती है नमस्कार स्वागत आपका मेरी यूटूब चैनल नंदनी जो मैं मैं हूं नंदनी आज का सोचल नेट वे से आट बर दो तिन से एक पोस्ट बहुत ज्यादा वैरल हो रही है जिसमें जिसमें एक मा को खीड़की से लटकते हुए दिखाया गया खीड़की से बूरे हाल से बूरे हाल हालत में जल रही हो और उसने अपने बच्चे को खीड़की से बाहर को बाहर को लटका रखाया यह से बाहर को ऐसे करके बच्चे को छोड़की लटका दिया एक हाथ से और खुद अंदर जलती रही कितना दर्द साह होगा उसमा ने लास्ट तक भी उसने अपने बच्चे को हाथ पे पकड़ा रहा अंदर जलती रही बुरी तरह से उस हाथ को टस से मसनी होने दिया उसमेला ने कि उसका बच्चा छूटना जाए इतनी बुरी बुरा जब इनसान जलता है थोड़ा सभी हमा कहीं ख्रोच आते हैं कितना तड़ा पुड़ते हैं पर एक मा की ममता ही है जो खीड़गी के से बच्चे को बाहर को लटका दिया और उस हाथ को हरकत बलकुल अकर जाता किसी हालत में उसने हाथ से बच्चे को छूटने नी दिया उस हाथ को हिलायत तक नि उस बच्चे को वैसे कि वैसे जो है उसने खीड़की से नीचे को लटकाई रखा ताकि बच्चे को कोच ना हो तो मा की महबत का अंदाजा लगाना मुश्किल है उसका तो कोई अंती नहीं है खुद जल के अंदर कितना इंसान तरपता है हम थोड़ा सा भी अगर हम कहीं से पे जल जाते हैं लेकिन उस मा के ममता का क्या अपने बच्चे को मौत के मुँझे बाहर ले आई खुद को मौत के गोद में धकेल के जब जनम देती है तब भी और जनम देने के बाद भी मारते दंग हर बार अलाज को इतनी परिशानियों से मौत तो बचाती है मौत के मुझे भी आपश लाने की तागात एक ममता ही कितना दर्द सहा उसने हाथ बाहर लटका के और उस हाथ को हिलने तक थोड़ा सा हरकत नहीं होने दी हाथ में बिल्कुल हाथ ऐसे के ऐसा ही रहा बच्चे बाहर को लटका के उस हाथ को हिलने तक नहीं दिया खीड के इसके बाहर को लटका की रखा खुद जल गई और बच्चे को अपना बचा लिया कितना दर्द बरदास किया होगा उस माने उसने नीचे को बच्चे को लटका है जब तब हायर बिलगेट ओले आते हैं उन्होंने बच्चे को बचा लिया लेकिन खुदो मात जल के अपने बच्चे को बचा दिया यह सिर्फ एक मा ही कर सकते हैं आज समझ में आये मा को भगवान क्यों दुनिया में क्यों भेजता है शायद भगवान हर जगर नहीं जा सकता है इसलिए उसने मा को बनाया इसलिए उसने मा को भेज़ा है दुनिया में मौत के मुझ से अपने बच्चे को उसकी ममता बाहर खिचलाई बच्चा बज बज गया लेकिन खुच जल गई तहीं दिल से सलाम है, ऐसे ममता मही मा को, दिल से नमन करती हूँ ऐसे ममता मही जन्नी को जो पता निया अपने अलाज को कि एक दफे दो जन्न देती है, ये एक ताजा उधारण है तो बच्चे को खिड़की से नीचे खुद कश्ट सहरे, जल रहे कितना दर्द हो रहा हूँ उसने इस हाथ को खिड़की से नीचे लड़का हुआ उस हाथ मना तो हरकत होनी दे ना उस हाथ को हीले कि मेरा बच्चा न छोड़ जाए, उसको कोई ख्रॉच न आजाए, आखिर बच्चे को बचा लिए और झूद जल के राख होगी खुल चलेगी लेगे अपने बच्चे को बचा लिए. लाखों जन्म कम है ऐसी मा की सेवा के लिए ऐसे मा का कर्ज उतार पाना किसी भी उलाज की न तो अवकात है न वो कर्ज कभी उतरेगा किसी भी जन्म में किसी के उकात नहीं मा की कर्ज उतारने का बहुत सारे जो बच्चे आज का मा को तुमने हमारे लिए किया ही क्या है यह बोलने से पहले सोच लेना चाहिए बच्चों को बहुत आसानी से बोल देते हैं कि तुमने हमारे लिए किया ही क्या है माना जाने कितने दफे जन देती है अपने बच्चों को कितने दफे मुश्किलों से दर्द से बाहर निकालती है मौत के गोश्च से बाहर लाती है ये ताजा उधराण है आजकर तो आजकी ये वीडियो मेरी ऐसी ममता मही मा को समर्पित है हर वो मा को हर मा को हर मा अपने बच्चे के लिए ही करती है जिस हद तक जाना पड़े बच्चे के दुख दर्द को कम करने के अपनी ममता की छाओं से बच्चे की तकलिप को ढख देती है मौत के मुझ से भी बाहर निकालने की ताकत एक मा की ममता महीं है ये मा की ममता नहीं तो और क्या ये ममता ही है लाखों करोड़ों जन भी कम है ऐसी मा की सिवा के लिए तो कभी भी मा के दिल को तकलिप देने की कोशिस कभी ने करने चाहिए और किसी को करने भी ने चाहिए और सोचना भी ने चाहिए बस मैं यही कहूँ कि अपने इस वीडियो के माध्यम से कि मा के दिल को दुखाने के कलती कलती से भी मत करना मा दुबारा नहीं मिलती कि मुझा जब में। भी मिलती जुखाने ओम से वीडियो के पाइए और करने लाओयाए मुझा करने बस्से बस्सकता है झाल झाल